इसे देख करके आप लोग सोच रहे होंगे कि फिर से वही रेसिपी को दोहरा रही है और फिर से उसी को दिखला रही है, तो ये बिल्कुल नहीं है सच, क्योंकि मैं दूसरा बनाई हूँ और इसका मेथड अलग है और इसमें अलग इंग्रेडिएंट्स लगे हैं और अलग मटेरियल से बना है, इसलिए मैं आप लोगों के सामने फिर दोबारा से वही रेसिपी लेकर के आई हूँ। रेसिपी तो वही है, लेकिन इसका अलग बनाने का तरीका है, बनाने की विधि भी अलग है और ये भी बहुत ही अच्छा होता है, सॉफ्ट होता है। तो ये है gulab jamun. तो इस रेसिपी को मैं फटाफट शुरू करती हूँ, आप लोग मेरे चैनल पर बने रहिए। तो ये एक लेंगे फ्राई पैन या कढ़ाई, जो भी है आप उसको लीजिए, उसको गर्म होने दीजिए और जब गर्म हो जाए तो उसमें डालिए दूध। तो अभी ये पानी का बबल दे रहा है पानी, तो अब इसमें डाल दी मैं दूध। और दूध को डाल करके जितना मटेरियल बनाना है उसी हिसाब से आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर तीन कप बनाना है तो आप तीन कप दूध रखिए, अगर कम हुआ तो थोड़ा बहुत और हो सकता है, लेकिन नाप से लेंगे तो बहुत ही बेटर रहेगा। तो मैं तीन कटोरी से तीन कटोरी दूध डाल रही हूँ और दूध एक उफान आने तक इसको बॉयल करेंगे। जब बॉयल हो जाएगा अच्छे से तब इसमें आगे का प्रोसेस मैं करूँगी, फिर मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी कैसे कैसे बनाना है। फ़िलहाल तो मैं ये तीन कटोरी डाल दी हूँ और एक कटोरी अलग रखी हुई हूँ। जैसे जैसे ज़रूरत महसूस होगा वैसे वैसे मैं डाल करके इसमें बन पकाती जाऊँगी। तो ये है सूजी, सूजी से मैं गुलाब जामुन बनाने वाली हूँ। और दो हुआ और ये फिर तीन, तीन कटोरी का ही बना रही हूँ। तो तीन कटोरी दूध डाली थी और तीन कटोरी सूजी डाली हूँ, लेकिन इसमें और ऐड होगा दूध। और दूध से बनाने पर आपको बहुत ही ये मलाई नुमा लगेगा अंदर से। तो इस तरीके से आप लोग एक बार बना करके ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए मैं फिर से उसको भी रख रख दी दूध को, तो ये चार कटोरी हो गया। क्योंकि सूजी है वो फूलता है और इसको पकाने की बहुत ही आवश्यकता होती है। अगर नहीं पकेगा तो इसका दाना खिलेगा नहीं और सॉफ्ट भी नहीं होगा। तो बहुत ही अच्छे तरीके से चम्मच से ऊपर नीचे चलाते हुए इसको पकाना है। अगर ये पक जाएगा ना इसका दाना, तो खुद ही दिखेगा ये दाने दाने की तरह। और इसमें मैं फिर से दूध डाली क्योंकि ये ज़्यादा फूल रहा है और दाना जो है सो थोड़ा मोटा वाला है। आप लोग अगर पतला वाला दाना, क्योंकि बारीकी वाली जो होती है सूजी, उससे भी बना सकते हैं और मोटा वाला से भी। तो आप लोग देख लीजिएगा, जिस जो घर में है उसी से बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं मोटे वाले से बना रही हूँ तो आप लोग भी मोटे वाले से बनाएं। आपके घर में जो भी उपलब्ध है उससे ही बना सकते हैं। तो इसमें मैं बाद में भी एक कटोरी दूध डाली हूँ। तो जब तक ये सॉफ्ट नहीं होगा और पकेगा नहीं, खिला खिला दाना होना चाहिए। आप चमचे पर उठाएंगे तो बिल्कुल दिखेगा ये दाना बिल्कुल पक जाता है, तो कलर भी अलग हो जाता है। तो इस तरीके से मिला मिला करके और इसको साइड कर लेंगे। फ़िलहाल तो अभी मैं मिला रही हूँ चारों तरफ से, क्योंकि पकाना है। और ये तीन से चार मिनट में ये पक जाता है अच्छे से, क्योंकि दूध तो खुद ही बॉयल्ड होता है। तो इसको मैं बंद करके और साइड करेंगे, लेकिन अभी थोड़ा सा बीच में कच्चा रह गया है तो मैं दूध डाल देती हूँ और इसको भी मिलाऊंगी। और जब ये अच्छे से मिल जाएगा तब साइड करके इसको एक बर्तन में रख करके और फैला करके थोड़ा ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो ये अब मिल चुका है और ये पक भी गया है, बिल्कुल अच्छे से पक गया है, दाना दाना दिख रहा है इसमें और सॉफ्ट भी है। आप लोगों को भी देखने में लग रहा होगा कि ये काफ़ी सॉफ्ट है, हार्ड नहीं है। हार्ड होगा तो अच्छा नहीं होगा। तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। और इसको बार बार मिलाने के लिए मैं इसलिए कह रही हूँ कि जिसमें गांठें ना रहे। अगर गांठें रहेगी तो इसका बॉल बनाने में दिक्कत होती है, तो उसको ज़्यादा मसलना पड़ता है। तो हमेशा चलाते रहेंगे तो इसमें गांठें बिल्कुल नहीं आएगी और अच्छे तरीके से बॉल भी बनेगा, फ्राई भी बहुत अच्छे तरीके से होगा। तो गैस को मैं बंद कर दी और थाली में इसको पलट ली। इस तरीके से थाली में पलट करके और ठंडा होने की, काफ़ी गर्म है तो इसको आटे की तरह डो तैयार करना है, तो हाथ नहीं बर्दाश्त कर पाएगा, इसलिए इसको ठंडा करना ज़रूरी होता है ताकि अच्छे से इसको मसल मसल करके और बॉल बना सके। क्योंकि गुलाब जामुन का अगर आप लंबा सा बनाना चाहते हैं तो लंबा भी बनाइए, लेकिन गोला ही मैं बनाने वाली हूँ, गोल गोल बॉल की तरह। और फिर चाशनी के लिए एक पतीले लेंगे, पतीले में नाप से फिर वही चीनी डालेंगे। जितना आपको चाशनी बनाना है उस, उसी हिसाब से आप इसमें चीनी डालेंगे और फिर पानी भी डालेंगे। तो तीन बॉल हम बनाए हैं सूजी का, तो तीन बॉल ही इसमें मैं चीनी भी डाली और इसमें अब डालेंगे पानी। तो पानी जितना चीनी है उसके ठीक दुगुना ही पानी डालेंगे, क्योंकि चाशनी बनाने के लिए इसमें कोई तार नहीं तैयार करना है, एक चाशनी का चिपचिपा सा तार होना चाहिए, ताकि जैसे जलेबियाँ का होती है ना, उसी तरीके से इसको भी बनाना है।
अगर ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो ये जो gulab jamun बनाएंगे तो उसमें ये अंदर नहीं पी पाएगा और वो सॉफ्ट भी नहीं होगा। ज़्यादा गाढ़ा अंदर तक जूसी नहीं लेता है। तो मैं इसमें पाँच से छः कटोरी पानी डाली और इसकी मैं चाशनी तैयार कर लेती हूँ। इसमें आप चाहें तो केसर भी डाल सकते हैं चाशनी में और इलायची भी, दोनों भी मिक्स कर सकते हैं। और कोई एक आपके घर में उपलब्ध है तो एक भी डालिए और एक को स्किप कर दीजिए। अगर केसर नहीं है तो केवल इलायची डाल करके ही कीजिए। हाँ, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी आप लोगों को, जो इसमें ये मैं केवल इलायची ही डाल रही हूँ। अभी मैं फ़िलहाल बता दूँ आपको कि जो अगर इलायची नहीं है, केसर नहीं है तो कैसे बनेगा। तो उसमें आप कोई घर में जो होता है लिक्विड, केवड़ा वाटर भी होता है, तो आप थोड़ा सा उसमें केवड़ा वाटर भी डाल देंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है और टेस्टी भी लगता है। तो उससे भी आप बना सकते हैं। गुलाब का भी आता है, वेनीला भी आता है, तो उससे भी आप बना सकते हैं। और वेनीला जो कलरफुल आता है तो उसमें आप कलर देंगे तो उसका भी कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से बॉइलिंग हो रहा है और जब ये चिपचिपा हो रहा है, हल्का हल्का चिपचिपा हो रहा है, तो जब चिपचिपा होने लगेगा ना, थोड़ा ज़्यादा तार नहीं लेकिन चिपचिपा नुमा हो जाएगा, तो गैस बंद कर दी दीजिए आप लोग और फिर उसको रख दीजिए एक साइड में। और ये बिल्कुल गरम तो नहीं है लेकिन ठंडा भी नहीं है। तो इसमें अब मिला रहे हैं थोड़ा सा घी। बिना घी मिलाए ये अच्छा होता नहीं है। तो आप लोग चाहें तो दूध में भी घी मिला करके बना सकते हैं, क्योंकि दूध में अगर घी मिलाएंगे ना तो और बेटर होगा। मैं दूध में घी डालना भूल गई थी, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ। और उसमें भी डालेंगे, दूध में भी डालेंगे और फिर इसमें भी डालेंगे तो अच्छा और ज़्यादा होगा, क्योंकि घी बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। और ये थाली में दिक्कत हो रही है तो मैं किसी और पतीले में इसका डो तैयार करके आप लोगों के सामने मैं दिखाती हूँ। फ़िलहाल मैं इसको हटा रही हूँ, अभी दूसरे बर्तन में डाल करके और बना लूँगी। तो ये डो तैयार हो गया दूसरे बर्तन में और फिर मैं थाली में निकाल ली हूँ। काफ़ी सॉफ्ट हुआ है ये। हाँ, आप लोग देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सॉफ्ट हुआ है। अब इसका मैं एक एक बॉल बनाऊंगी गोल गोल। आप अगर छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा बनाना चाहते हैं बड़ा भी बना सकते हैं। और मैं थोड़ा सा हाथ में घी लेकर के ऊपर से लगा दी हूँ ताकि ये भी अब ऊपर से भी सॉफ्ट रहे। और हाथों में घी लगा करके और छोटा छोटा बॉल जिस आकार का आप देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। ज़्यादा बड़ा हो गया था इसलिए मैं थोड़ा सा कट करके साइड कर दी हूँ। और और ये ये छोटा छोटा बॉल नहीं है, मीडियम साइज़ का बॉल है, क्योंकि इसको जब तेल में फ्राई करेंगे तो काफ़ी टेस्टी होगा। मैं तो तेल में जा रही हूँ इसको फ्राई करने, लेकिन आप लोग चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं। घी में का तला हुआ काफ़ी टेस्टी होगा। तो सभी बॉल को मैं इस तरीके से बना लूँगी एक साइज़ का। छोटा बड़ा तो हो ही जाता है, अगर कोई छोटा कटोरी हो चटनी वाली तो उससे नाप नाप करके आप बनाएंगे तो एक साइज़ में रहेगा, लेकिन हाथों से भी बन जाता है एक साइज़ में। तो सभी को इसी तरीके से मैं तैयार कर लेती हूँ छोटा छोटा बॉल। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें घर में, क्योंकि सूजी का बहुत ही टेस्टी होता है, काफ़ी सॉफ्ट होता है, दानेदार भी होता है। तो जब आप कट करेंगे ना तो अंदर से दाना इसका बहुत ही अच्छे तरीके से दिखेगा और कोई भी नहीं कह सकता कि ये मार्केट के जैसा नहीं है, मार्केट से बेहतर होता है। अगर आप दूध में घी डाल करके बनाएं, आप डो तैयार करें तो उसमें भी घी डालें और फिर बॉल बनाएं उसमें भी घी लगा करके करें और तेल से तलने के लिए घी में ही तले तो बहुत ही बेहतर होता। और कितना सुंदर दिख रहा है बिल्कुल एक साइज में। तो तेल कढ़ाई में गरम हो रहा है, हल्का गरम रखिए पहले, फिर उसके बाद में एक एक करके डालते जाइए। बब्बल दे रहा है तो मैं बारी बारी से करके इसमें डाल देती हूँ सबको। जितना आए उस कढ़ाई में जितना तेल हो उसी हिसाब से इसमें ये गुलाब जामुन का बॉल डालें और इसको थोड़े देर के लिए छोड़ दें। लो फ्लेम पर ही डालें, क्योंकि हाई फ्लेम करेंगे तो ऊपर से बिल्कुल पक जाएगा और अंदर वाला बिल्कुल नहीं पकेगा। अंदर का तो सब मटेरियल पका हुआ है, लेकिन अंदर तक थोड़ा सा और फ्राई होना ज़रूरी होता है और ऊपर का एक परत तो हार्ड होगा तो अच्छा लगेगा गुलाब जामुन, क्योंकि वो थोड़ा सा कलर होता है, ज़्यादा डार्क कलर होता है और जब तक आप डार्क कलर नहीं निकालेंगे चाशनी में डालने के बाद में फिर कलर हल्का हो जाता है। तो इसलिए इस जगह पर आप लोग काफ़ी थोड़ा हार्ड करें और चाशनी में जाएगा वो बिल्कुल सॉफ्ट हो ही जाएगा। और सूजी का है तो उसमें दाने दाने जो होते हैं उसके अंदर जूस काफ़ी अच्छे तरीके से वो पी लेता है, तो अंदर तक सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग तलें, क्योंकि मैं बिल्कुल इसका टच नहीं कर रही हूँ, क्योंकि टच करूँगी तो ये टूटने की संभावना रहेगी। और किसी पतले नोकीले चीज़ से भी करें। और मैं तो ये छन्नी ले आई, छन्नी से इसको थोड़ा सा पलट दी क्योंकि थोड़ा समय हो गया है, अंदर से ब्राउन निकल रहा है। और फिर इसको अच्छे तरीके से पकने दीजिए। और एक बात और बताना चाहूँगी कि जब ये पकने लगता है ना तो हल्का हो जाता है और हल्के हो करके ऊपर के तरह निकलने लगता है। तो ये ऊपर के तरह बॉल देखिए ऊपर के तरफ आने लगा। हाँ, जैसे जैसे तलेंगे वैसे वैसे ये ऊपर जा आने लगेगा। और ये कलर अभी हल्का है, इसको और डार्क करेंगे और पलट रहे हैं क्योंकि पलट पलट करके ही इसको पकाया जाता है। तो इस कलर का निकालेंगे, बहुत ही बेहतर है। और एक आइटम गरम होना चाहिए और दूसरा ठंडा होना चाहिए, यानी नॉर्मल होना चाहिए। यानी कि जो चाशनी है वो बिल्कुल ठंडा होना नहीं है चाहिए, वो एकदम नॉर्मल टेम्परेचर में होना चाहिए। उंगली डाले तो एक बर्दाश्त कर जाए उतना होना चाहिए। तो इस सबको डाल करके और ढक करके आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। वो काफ़ी अच्छे तरीके से ये चाशनी को पी लेता है, अंदर तक सॉफ्ट हो जाता है। तो इस तरीके से ऊपर से मैं डाल रही हूँ चाशनी। आप लोग इसमें ज़्यादा चाशनी बर्तन में रखी थी भगोने में, तो भगोना में थोड़ा सा नीचे हो रहा था, तो मैं फैली बर्तन में यानी कि चौड़ा बर्तन में डाल करके तो इस तरीके से इस पर एक एक करके मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। आप लोग भी घर पर बनाइए, बच्चे काफ़ी पसंद करेंगे। हर कोई पसंद करता है खाने के बाद में मीठा। और ऐसे भी मेहमानों को भी खिलाएं। कहीं जाना आपको अगर पहले से ही तैयारी है तो आप अपने घर से ही अपने हाथों से बना करके ले जाइए। और देख सकते हैं आप लोग जी कितना दानेदार दिख रहा है, मैं सर्व कर रही हूँ तो। तो है ना ये रेसिपी कमाल की। आप लोग घर में बनाएं, खाएं, इंजॉय करें। अब मैं कट करके दिखाती हूँ, ये सर्व कर लूँ फिर मैं कट करके दिखाती हूँ आप लोगों को कि अंदर ये कितना सॉफ्ट होता है। और देखने में तो काफ़ी लाजवाब लग रहा है। आप लोग जब तक बना करके नहीं ट्राई करेंगे तब तक आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि सूजी से भी बनाई जा सकती है और बहुत ही बेहतर होगा। कितना प्यारा दिख रहा है और खाने में काफ़ी टेस्टी है भी है ये। और इसके ऊपर से आप लोग थोड़ा सा चाशनी डाल दें और फिर मैं कट करके दिखाती हूँ आप लोगों को। ये बहुत ही आराम से कट गया और ये कितना सॉफ्ट लग रहा है अंदर से और अंदर जूसी जूसी भी लग रहा है। ये रहा, देखिए अब मैं पास से दिखाई आप लोगों को, है ना ये बेहतरीन। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।